Hello everyone, तो कैसे हैं आप सभी। Exam Originals के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है अदिति कुशवाहा और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूं कि अभी रिसेंटली japan के जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम shinzo abe था, उनको किसी ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी है। तो इससे रिलेटेड जितनी भी इम्पोर्टेंट बातें हैं वो सब मैं आप लोगों को आज के वीडियो में बताने वाली हूँ। लेकिन इसके पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Exam Originals के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो आप लोगों को MPPSC की प्रिपरेशन में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित हो सकता है। तो चलिए अब हम लोग आज की वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें japan के जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम shinzo abe है, वो 8 जुलाई को japan की नारा सिटी में अपना एक भाषण दे रहे थे। तो उस टाइम एक युवक ने उनकी गोली मारकर हत्या कर दी है। जब उसको आ, उस युवक ने इनको गोली मारी थी तो उस टाइम ये बहुत बुरे तरीके से घायल हो गए थे। उसके बाद फिर इन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया, जहाँ पर लगभग छः घंटे तक इनका इलाज चला, लेकिन उसके बाद भी इन्हें बचाया नहीं जा सका और अब shinzo abe जी जो हैं वो हमारे बीच में नहीं रहे हैं। तो इस तरीके से आप लोग याद रख सकते हैं कि 8 जुलाई जो है उसको shinzo abe जी जो हैं उनकी मृत्यु हो गई थी। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, जैसा कि मैंने अभी बताया, shinzo abe जो है वो japan की नारा सिटी में अपना एक भाषण देने के लिए गए थे। तो उसी टाइम वहीं का नारा सिटी का ही रहने वाला एक युवक था, उसने फायरिंग करना शुरू कर दिया और उसने दो गोली shinzo abe को मारी, जिसके बाद वो बहुत बुरे तरीके से घायल हो गए थे। तो इस तरीके से आप लोग याद रख सकते हैं। अब हम लोग आगे बात कर लेते हैं कि जिस पर्सन ने इन्हें गोली मारी है वो कौन था और वो उन्हें क्यों मारना चाहता था। तो इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो शिंजो पर हमला करने वाला जो शूटर है उसका नाम तेत्सुया यमगमी बताया जा रहा है और ऐसा कहा जा रहा है कि ये जो पर्सन है वो 41 साल का है और ये japan की मिलिट्री में भी रह चुका है। इसके अलावा ये japan की नौसेना में भी कार्य कर चुका है। तो इस तरीके से अगर हम लोग कहें ये जो पर्सन है इसने japan की जो सेना है उसमें भी उसमें भी अपना काफ़ी ज़्यादा योगदान दिया है। इसके अलावा जब इसे पकड़ा गया तो फिर इससे पूछा गया कि इसने shinzo abe को क्यों मारा, तो इसका कहना है कि Shinzo Abe की जो भी नीतियाँ हुआ करती थी, उनका कार्य करने का जो तौर तरीका हुआ करता था, उससे ये जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा असंतुष्ट था। यानी कि उनके कार्य करने के जो तरीके थे, जो भी वो नीतियाँ बनाते थे, वो इस पर्सन को पसंद नहीं आती थी। इस वजह से इस पर्सन ने उन्हें गोली मार दी और ये काफ़ी टाइम से इन्हें मारना चाह रहा था। जब इसको पकड़ा गया, यानी कि Shinzo Abe के जो बॉडीगार्ड थे या फिर जो भी उनकी सिक्योरिटी के लिए वहाँ पर लोग हुआ करते थे, उन्होंने जब इसे पकड़ा तो इससे काफ़ी सारी चीज़ों का पता चला। जैसे कि आप इसकी ये जो गन देख रहे हैं, ऐसा कहा जा रहा है कि ये गन इसने खुद ही अपने घर पर बनाई है, क्योंकि japan जो है वो एक बहुत ही अच्छी सिटी मानी जाती है या फिर हम लोग कहें एक बहुत ही अच्छी कंट्री मानी जाती है। वहाँ पर इस तरीके से किसी भी पर्सन को गन खरीदना या फिर हम लोग कहें कि गन लेना अलाउड नहीं रहता है। यानी कि वहाँ पर इतनी आसानी से किसी को लाइसेंस नहीं मिल जाता है कि वो अपने पास गन रख सके। तो इसी वजह से ये जो पर्सन है इसने खुद ही गन अपने घर पर बनाई थी Shinzo Abe को मारने के लिए। यानी कि ये जो पर्सन है वो काफ़ी टाइम से उनको मारने की प्लानिंग कर रहा था और अब जाके कहीं इसने अपना जो बदला है या फिर अगर हम लोग कहें ये जो करना चाह रहा था वो कर ही लिया और इसने Shinzo Abe को गोली मार दी। तो इस तरीके से आप इस पर्सन का नाम याद रख सकते हैं। इसका नाम है तैसुआ यमगमी। ये नारा सिटी का ही रहने वाला एक पर्सन है। तो इस तरीके से अब हम लोग आगे बात कर लेते हैं Shinzo Abe जी के बारे में, यानी कि इनसे रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट बातें के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो जैसा कि मैंने अभी बताया, ये japan के पूर्व प्रधानमंत्री थे, यानी कि अभी रिसेंटली japan के जो प्रधानमंत्री हैं उनके पहले जो japan के प्रधानमंत्री हुआ करते थे वो Shinzo Abe जी थे। अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि अभी रिसेंटली japan के जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम क्या है। तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। अब अगर हम लोग बात करें Shinzo Abe जी का जो जन्म हुआ था वो 21 सितंबर 1954 को japan की राजधानी टोक्यो में हुआ था। इसके बाद फिर 26 सितंबर 2006 को जब ये 52 ईयर के थे उस टाइम पर ये japan के प्रधानमंत्री बने थे, लेकिन उस टाइम ये सिर्फ एक साल के लिए ही यानी कि 2006 से 2007 तक प्रधानमंत्री के पद पर रहे थे। उसके बाद फिर ये 2012 में दोबारा से प्रधानमंत्री बनते हैं और तब से लेकर फिर ये 2020 तक प्रधानमंत्री रहते हैं। तो इस तरीके से अगर हम लोग कहें प्रेजेंट टाइम में जो इनकी एज थी, यानी कि अभी जो इनकी डेथ हुई थी उसके टाइम इनकी जो एज थी वो 68 ईयर थी। तो 68 ईयर के जो Shinzo Abe जी थे उन्होंने japan में लगभग 9 वर्षों तक प्रधानमंत्री पद को संभाला है। यानी कि अगर हम लोग बात करें, इन्होंने 2 टर्म में वहाँ का जो प्रधानमंत्री पद है उस पर कार्य किया है। पहले 2006 से 2007 तक, फिर 2012 से लेकर 2020 तक। तो इस तरीके से ये japan में सबसे ज़्यादा लंबे समय तक कार्य करने वाले प्रधानमंत्री के रूप में भी जाने जाते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें जो 2020 है उसमें इन्होंने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि shinzo abe जी जो हैं वो एक आ, किसी बीमारी से पीड़ित थे, तो इस वजह से उन्होंने जो प्रधानमंत्री का पद है उससे इस्तीफा दे दिया, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर आ, जो प्रधानमंत्री की पोस्ट है वो एक काफ़ी बड़ी पोस्ट मानी जाती है, तो इस तरीके से अगर उसमें कोई भी ऐसा पर्सन रहता है जो किसी भी बीमारी से पीड़ित है तो उसको अलाउ नहीं किया जाता है। इस वजह से shinzo abe जी ने खुद ही अपना इस्तीफा दे दिया था। तो इस तरीके से आप लोग याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, shinzo abe जी जो हैं वो भारत का सबसे ज़्यादा दौरा करने वाले जापानी प्रधानमंत्री भी माने जाते हैं, तो इसके बारे में भी आप लोग याद रख सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि shinzo abe जी के टाइम पर भारत और japan के जो रिलेशन रहे हैं वो किस तरीके के रहे हैं, तो इसके बारे में हम लोग कुछ बातें कर लेते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि shinzo abe जी का जो टाइम पीरियड था वो भारत japan संबंधों का सबसे बेहतरीन दौर माना जाता है, क्योंकि shinzo abe जी जो हैं वो भारत को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते थे। यहाँ तक कि अगर हम लोग बात करें हमारी कंट्री के जो लीडर हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उनके साथ भी उनके काफ़ी अच्छे संबंध रहे हैं। दोनों ही जो नेता हैं उनको वैश्विक मंचों पर अगर हम लोग कहें एक अच्छी बॉन्डिंग नज़र आती है। यानी कि जितने भी इंटरनेशनल ग्रुप्स या ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि क्वाड है, जी ट्वेंटी है, इस तरीके से और भी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है जिनमें इंडिया और japan दोनों ही पार्ट हैं, तो उसमें इन दोनों नेताओं की काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग देखने को मिलती है। इसके अलावा जैसा कि मैंने अभी बताया, shinzo abe जी जो हैं वो सबसे ज़्यादा भारत का दौरा करने वाले जापानी प्रधानमंत्री भी माने जाते हैं। इन्होंने 3 बार japan का दौरा किया है। कब कब किया है? तो जनवरी 2014 में, फिर दिसंबर 2015 में और सितंबर 2017 में ये भारत आए थे। जितनी यात्राएं इन्होंने भारत की की हैं उतनी और किसी भी जापानी प्रधानमंत्री ने नहीं की हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें 2014 में ये जब हमारी कंट्री में रिपब्लिक डे मनाया जा रहा था, यानी कि 26 जनवरी को, जैसा कि मैंने अभी बताया, ये जनवरी 2014 में भारत आए थे, तो उस टाइम ये ऐसे पहले प्रधानमंत्री थे जिन्हें हमारी कंट्री में रिपब्लिक डे पर मुख्य अतिथि बनाया गया था। यानी कि इनके पहले और किसी भी जापानी प्रधानमंत्री को हमारी कंट्री में रिपब्लिक डे पर मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित नहीं किया गया है। Shinzo Abe जी ऐसे पहले जापानी प्रधानमंत्री हुआ करते थे। तो इस तरीके से आप लोग इनके बारे में भी याद रख सकते हैं। अब अगर हम लोग बात करें जापान और भारत के बीच वैश्विक साझेदारी की नींव जो है वो 2001 में रखी गई थी। साल 2005 में द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन यानी कि जो टू प्लस टू डायलॉग होते हैं उनकी भी शुरुआत हो गई थी। उसके बाद जब 2012 में Shinzo Abe आते हैं तो उन्होंने भारत के साथ अपने संबंधों को सुधारने पर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया। यानी कि अगर हम लोग सिंपल वे में कहें तो Shinzo Abe जी के आने से पहले भी भारत और जो जापान है उनके बीच में थोड़े अच्छे संबंध देखने को मिलते थे, लेकिन Shinzo Abe जी जो हैं इन्होंने काफ़ी ज़्यादा संबंधों को मजबूत करने की ओर अपना जो जोर है वो दिया था। तो इस तरीके से आप लोग याद रख सकते हैं। Shinzo Abe जी के जो प्रेजेंट टाइम पर हमारी कंट्री के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, इनके साथ काफ़ी अच्छे रिलेशन देखने को मिलते हैं। साथ ही जब मनमोहन सिंह हुआ करते थे उस टाइम उनके साथ भी Shinzo Abe के काफ़ी अच्छे रिलेशन हुआ करते थे। इसके अलावा जो नरेंद्र मोदी जी जी हैं, जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे उस टाइम भी ये काफ़ी बार भारत आए हैं और इन्होंने गुजरात का भी दौरा किया है। तो इस तरीके से आप लोग इनके बारे में याद रख सकते हैं। अगर हम लोग बात करें 2008 में भारत और जापान के बीच में एक डिफेंस डील भी हुई थी। इसके अलावा क्वाड का जो गठन है उसमें भी Shinzo Abe का महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है, क्योंकि Shinzo Abe जी जो हैं इन्हें ही क्वाड के गठन का विचार सबसे पहले प्रस्तुत किया था। यानी कि अगर हम लोग कहें क्वाड जो ग्रुप देखने को मिलता है जिसमें चार कंट्री देखने को मिलती हैं, इस तरीके के किसी ग्रुप को बनाए जाने का जो सबसे पहले विचार है वो Shinzo Abe जी ने ही रखा था। अब आप लोग मुझे ये बताइएगा कि क्वाड कंट्रीज़ जो हैं उसमें कौन-कौन सी कंट्रीज़ आती हैं, यानी कि क्वाड की मेंबर कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं, उसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो इस तरीके से क्वाड जो है इस तरीके के किसी ग्रुप के गठन का जो विचार है वो भी Shinzo Abe जी ने ही सबसे पहले प्रस्तुत किया था। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें आ, इंडिया और चाइना के बीच में जो काफ़ी टाइम से बॉर्डर डिस्प्यूट देखने को मिल रहे हैं, तो उसमें भी जापान ने यथास्थिति को बदलने के लिए चीन के खिलाफ कई सारे बयान दिए। यानी कि उन सारे आ, जो गतिरोध हुए या फिर जो भी भारत और चीन के बीच में विवाद हुए हैं उन सब में जापान ने भारत का पक्ष लिया है और चीन के खिलाफ बयान दिए हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें डोकलाम सेक्टर वाला जो विवाद था, इसके अलावा और भी जितने भी बॉर्डर डिस्प्यूट हुए हैं उन सब में जापान ने हमारी कंट्री का ही पक्ष लिया है। इसके अलावा इंडिया और जापान दोनों ने मालदीव और श्रीलंका में कई तरीके के प्रोजेक्ट की आधारशिला भी रखी है।
इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, Shinzo Abe जी जो हैं वो japan के ऐसे प्रधान पहले प्रधानमंत्री थे जिन्हें हमारी कंट्री के सबसे बड़े या फिर अगर हम लोग कहें दूसरे जो सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है जिसका नाम पद्म विभूषण है, उससे 2021 में सम्मानित किया गया था। यानी कि इससे पहले japan के ऐसे कोई भी प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं जिन्हें हमारी कंट्री के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान अवार्ड यानी कि जिसे हम लोग पद्म विभूषण कहते हैं उससे सम्मानित किया गया हो। तो 2021 में Shinzo Abe जी को हमारी कंट्री के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि हमारी कंट्री का जो पहला सबसे बड़ा नागरिक सम्मान अवार्ड है वो कौन सा है या फिर उसका नाम क्या है, ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के वीडियो को हम बस इतना ही रखते हैं। इस वीडियो के अलावा आप हमारे चैनल पर और भी कई तरीके के जो सिलेबस हैं वो देखने को मिल जाते हैं, जिनका भी आप लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें, हमारे चैनल पर आप लोगों को MPPSC का पूरा पाठ्यक्रम देखने को मिल जाता है, प्री और मेंस दोनों का स्टडी मटेरियल के साथ। इसके अलावा हमारी चैनल पर आप लोगों को इकाई वार व्याख्यान भी देखने को मिल जाता है, यानी कि जिस विषय में आप कमज़ोर हैं केवल उसी के आपको पैसे देने पड़ेंगे। इसके अलावा प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज, सी सेट और एन सी ई आर टी, इसके अलावा एम पी एस आई और पटवारी का भी पूरा पाठ्यक्रम देखने को मिल जाता है। तो इस यूट्यूब चैनल के अलावा आप हमारा ऑफलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं और इन नंबर्स या फिर कहीं भी आप लोग हमारे मेल पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और हमारा ऑफलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारे चैनल पर आप लोगों को काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जिनसे जुड़कर आप लोग अपनी MPPSC की प्रिपरेशन को काफ़ी बेहतर दिशा दे सकते हैं। तो वीडियो को यहीं तक रखते हैं। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और जो भी क्वेश्चन मैंने पूछे हैं उनके आंसर भी ज़रूर दीजिएगा। मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।